चारों तरफ आई फ्लू की बीमारी को बढ़ते हुए देखते हुए एक आई ड्रॉप हम आपके लिए लेकर आए हैं, मोक्सी डी आई ड्रॉप। इसके बारे में पूरी जानकारी आज आपको देने वाले हैं कि eye flu के अंदर ये कितना लाभकारी है, कितना फ़ायदेमंद है, ये eye flu को ठीक करता है या नहीं करता है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। हम बताएंगे इसके उपयोग और फ़ायदे, इसे यूज़ करने के बाद कौन कौन से साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसको किस तरीके से इस्तेमाल करना होता है, ये दवाई कैसे काम करती है, सुरक्षा संबंधी जो भी सलाह होंगी वो हम आपको बताएंगे इस वीडियो के दौरान। तो जल्दी से हमारे वीडियो को लाइक कर लीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, जो भी नए लोग हमारे चैनल पर जुड़े हैं। आइए शुरू कर लेते हैं वीडियो। और सबसे पहले हम बता दें आपको इस ड्रॉप में यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इसके अंदर मॉक्सीफ्लॉक्सासिन और डेक्सोमेथासन ये दो साल्ट होते हैं इस ड्रॉप्स के अंदर। और इसको जो बनाती है कंपनी वो Laborate pharmaceuticals India limited company बनाती है, जो कि अपने आप में एक बहुत ही अच्छा ब्रांड है। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं हम अपने चैनल पर इस ड्रॉप के बारे में कोई प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, इसका ना कोई एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं। हम पूरी और सही जानकारी बिल्कुल हिंदी में फ्री में देने वाले हैं आपको। तो आइए जान लेते हैं कि कौन सी समस्या होने पर इसको यूज़ किया जाता है। तो eye flu होने पर इसको बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। डॉक्टर बहुत ही ज़्यादा इसको रिकमेंडेड करते हैं पेशेंट के लिए, और आँख में बैक्टीरियल इन्फेक्शन के इलाज के लिए इसको यूज़ किया जाता है। तो मोक्सी डी आई ड्रॉप एक डॉक्टर के पर्चे की दवा है, डॉक्टर के सलाह के बिना बिल्कुल भी इसे अपने मन से परचेज करके यूज़ ना करें। मोक्सी डी आई ड्रॉप का इस्तेमाल आँखों के बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे कि कंजक्टिवाइटिस या गुलाबी आँख के इलाज के लिए किया जाता है, या लाल आंखें हो जाती हैं जिसे हम आंख आना भी कहते हैं। यह इन्फेक्शन पैदा करने वाले बैक्टीरिया की वृद्धि को रोकता है और आंखों में दर्द, आंखों में सूजन, आंखों में लालपन, खुजली या जलन से राहत दिलाने में मदद करता है। डॉक्टर की सलाह के अनुसार या कम से कम एक सप्ताह के लिए दिन में दो तीन बार इसका इस्तेमाल किया जाता है। दिन में दो बार भी डाल सकते हैं, तीन बार भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे आपके डॉक्टर बताएं उसी प्रकार से इसको यूज़ करना है। मोक्सी डी आई ड्रॉप का इस्तेमाल करने के बाद आपके लक्षणों में सुधार हो सकता है, आपकी आंखें ठीक हो सकती हैं। हालांकि इलाज इलाज का पूरा कोर्स कर लें, इसको बीच में डालना ना छोड़ें। आपको थोड़ा सा आराम लगे तो इसको यूज़ करना बंद ना करें जब तक आपके डॉक्टर ना कहें। बात करें साइड इफेक्ट की, तो इसे यूज़ करने के बाद आंखों में बहुत ज़्यादा जलन होने लगे या आंखों में धुंधलापन होने लगे या आंखों में और कोई भी परेशानी बहुत ज़्यादा होने लगे तो इसको यूज़ करना तुरंत बंद कर दें और समझ जाएं कि ये आई ड्रॉप्स आपकी आंखों के लिए सूटेबल नहीं है, आपकी आंखों में सूट नहीं कर रहा है। बात करें कि इसको इस्तेमाल कैसे करना है, तो ये दवाई केवल बाहरी इस्तेमाल के लिए, इसे डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि के अनुसार लेना चाहिए। और आपको बता दें कि ये सिर्फ आई ड्रॉप है, बहुत सारे आई ड्रॉप ऐसे आते हैं जो कान में और आंख में दोनों में यूज़ किए जाते हैं, लेकिन ये कान के लिए नहीं है। हम आपको बता देते हैं ये सिर्फ आंख के लिए ही है। हम अपने चैनल पर सभी प्रकार की दवाइयों की जानकारी फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए लेकर आते रहते हैं। आप भी चाहते हैं दवाइयों से जुड़ी सही जानकारी पाना तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। हम आपसे बहुत ही जल्दी मिलेंगे एक और नई जानकारी के साथ। Thank you so much.